जय जोहार दोस्तों, स्वागत है आप सबका chhattisgarh assistant grade 3 के इस प्रैक्टिस सेट में। आज के इस वीडियो में कंप्यूटर के टॉप 25 MCQ करेंगे। देखिएगा दोस्तों, पहला क्वेश्चन है, सूचना शेयर करने के लिए एक दूसरे से कनेक्टेड दो या अधिक कंप्यूटर से बनता है। आपके ऑप्शन है नेटवर्क, राउटर, सर्वर या फिर टनल। क्या बनता है? तो देखिए नेटवर्क, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नेटवर्क हो जाएगा। ठीक है, देखिए मान लीजिए कोई सूचना है, अगर उस सूचना को आपको शेयर करना है तो आपको किसकी जरूरत पड़ेगी? मोबाइल में नेटवर्क की जरूरत पड़ेगी। ठीक है, नेक्स्ट है स्थानीय क्षेत्र नेटवर्किंग LAN यानी लोकल एरिया नेटवर्क किसके लिए उपयोगी है? आपके ऑप्शन है रेलवे, बैंक, व्यापारी या फिर मोटर वाहन दफ्तर के लिए। किसके लिए उपयोगी है? तो व्यापारी के लिए उपयोगी है, option number C. Next question है, निम्न में से किसका संदर्भ छोटे एकल साइट नेटवर्क से है? आपके ऑप्शन है दोस्तों LAN यानी कि local area network, DSL, RAM या फिर USB। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका LAN, ठीक है, यानी कि local area network. Next question है, टर्मिनल क्या है पूछा है। ठीक है, तो देखिए जो टर्मिनल होता है वह बिंदु होता है जिस पर डाटा कंप्यूटर में प्रवेश करता है या फिर निकलता है, वो क्या होता है आपका टर्मिनल कहते हैं उसे। नेक्स्ट है, उस डिवाइस को क्या कहते हैं जो केबल के प्रयोग के बिना नेटवर्क से कनेक्ट कर देती है? तो देखिए वो जो डिवाइस होता है जो केबल के प्रयोग के बिना, ठीक है, नेटवर्क को क्या करता है कि कनेक्ट कर देता है। आपके ऑप्शन है दोस्तों डिस्ट्रीब्यूटेड, वायरलेस, ओपन सोर्स या फिर सेंट्रलाइज्ड। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वायरलेस। आपका ईयरफोन भी वायरलेस होता है, ठीक है, बिना वायर के क्या करता है कि आपके ईयर तक कनेक्ट कर देता है वो ईयरबड्स जो होते हैं उसको। नेक्स्ट देखेंगे, कंप्यूटर नेटवर्क में कौन से प्रकार का संसाधन सामान्यतः शेयर किया जाता है? आपके ऑप्शन है दोस्तों printers, speakers, floppy disk drive या फिर कुंजी पटल। तो राइट आंसर हो जाएगा प्रिंटर्स। ठीक है, कंप्यूटर नेटवर्क में कौन से प्रकार का जो संसाधन होता है सामान्यतः शेयर किया जाता है, तो कौन सा संसाधन होता है? प्रिंटर्स होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है दोस्तों, कार्यालय या फिर ऑफिस में LAN जो भौगोलिक तौर पर बड़े पैमाने पर बिखरे हुए हैं उनको कारपोरेट के प्रयोग से जोड़ा जा सकता है, कैसे? तो CAN, LAN, DAN या फिर वान से, क्या चीज़ से जोड़ा जा सकता है? तो WAN, यानी कि इसका मतलब क्या होता है? वाइड, वाइड एरिया नेटवर्क। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एक खाली स्थान नियमों का सेट है। आपके ऑप्शन है संसाधन या फिर रिसोर्स लो, लोकेटर, डोमेन, URL या फिर प्रोटोकॉल। तो राइट आंसर होगा प्रोटोकॉल। ठीक है, प्रोटोकॉल जो है वो नियमों का क्या होता है? एक सेट होता है।
बाइनरी चॉइस में कितने विकल्प होते हैं? तो देखिए जो बाइनरी चॉइस होता है दोस्तों, इसमें दो विकल्प होते हैं। कितने विकल्प होते हैं? तो दो विकल्प होते हैं। कौन कौन से होते हैं बाइनरी? तो एक तो जीरो और दूसरा क्या होता है? वन होता है। अगला है, एक बाइट से कितने मूल्य निरूपित किए जा सकते हैं? देखिए जो एक बाइट होता है, एक बाइट से बोला है कि कितने मूल्य निरूपित किए जा सकते हैं, तो एक बाइट से आठ बीट निरूपित किए जा सकते हैं, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, आठ, आठ बिट। ठीक है, एक बाइट से कितने मूल्य निरूपित किए जा सकते हैं? तो एक बाइट से आठ बिट्स निरूपित किए जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एक मेगाबाइट लगभग खाली स्थान के समान होता है। तो देखिए एक मेगाबाइट that means एक एमबी, आपके मोबाइल में जो डेटा होता है एक एमबी, दो एमबी, तीन एमबी जो आप यूज करते हैं, ठीक है, तो एक एमबी, एक एमबी पूछा है कि, कि खाली स्थान के समान होता है। तो आपके ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों एक हज़ार बीट्स, ये वन मिलियन बाइट्स, एक हज़ार बाइट्स या फिर एक मिलियन बीट्स। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन के अकॉर्डिंग इसका जो राइट आंसर होगा वो एक मिलियन बाइट्स हो जाएगा। ठीक है, एक मिलियन बाइट्स हो जाएगा। अभी हमने क्या देखा था कि एक बाइट्स, एक बाइट्स इक्वल टू कितना होता है? आठ बीट्स होता है, आठ बीट्स होता है। उसी तरह एक एम बी, एक एम बी, एक एम बी कितना होता है? तो वन मिलियन बाइट्स होता है, या फिर इसे क्या कह सकते हैं हम लोग, एक हज़ार चौबीस के बी, एक हज़ार चौबीस के बी इक्वल टू क्या होगा? एक एम बी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर मेमोरी की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है? आपके ऑप्शन है बाइट, बिट, मेगाबाइट या फिर उपरोक्त सभी। तो राइट आंसर हो जाएगा बिट कहलाता है। कंप्यूटर मेमोरी की जो सबसे छोटी इकाई होती है वो बिट कहलाती है। कितना बाइट मिलकर एक किलोबाइट बनता है? तो देखिए जो 1024 बाइट होता है ये मिलाकर क्या बनता है आपका एक किलोबाइट, यानी कि एक केबी बनता है। कितना बाइट बोला है? तो 1024 बाइट, 1024 बाइट इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका एक एमबी हो जाएगा। अगला सवाल है, इनमें से कौन सा यूनिट स्टोरेज मापने में उपयोग किया जा, उपयोग में लाया जाता है? आपके ऑप्शन है L B, gigahertz, M G या फिर टी बी। राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो टेराबाइट हो जाएगा, that means T B. ठीक है, टेराबाइट, टेराबाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाइनरी नंबर के अंतर्गत जिस संख्या विधि पर काम किया जाता है उसे क्या कहा जाता है? तो देखिए बाइनरी नंबर के अंतर्गत जिस संख्या विधि पर काम किया जाता है उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है bit, option number B, B से बिट। आठ लगातार बीटों की सीरीज को क्या कहा जाता है? तो देखिए आठ लगातार जो बीटों की सीरीज होता है उसे क्या कहते हैं? बाइट कहते हैं, option number C. Next question है, रेज्यूम बनाने के लिए किस सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जाता है? देखिए आपने रिज्यूम कभी बनाया होगा तो आपको पता होगा कि कौन से सॉफ्टवेयर में रिज्यूम बनता है। आपके ऑप्शन है पेज मेकर, तो देखिए पेज मेकर से बना सकते हैं हम लोग, एम एस वर्ड, तो एम एस वर्ड से तो बनाते ही हैं। इसका यानी कि राइट आंसर हो जाएगा आपका उपरोक्त तो दोनों, यानी कि पेज मेकर से भी बना सकते हैं और एम एस वर्ड से भी बना सकते हैं। नेक्स्ट है, कंप्यूटर में किसी शब्द की लंबाई खाली स्थान में मापी जाती है। ऑप्शन है बाइट में, बिट्स में, किलो मिलीमीटर में या फिर मीटर में। तो देखिए कंप्यूटर में किसी भी शब्द की जो लंबाई होती है वो कैसे मापी जाती है? तो दोस्तों बाइट्स में मापी जाती है। किस में मापी जाती है? बाइट्स में, that means bytes. अगला सवाल है, कितने किलोबाइट से एक मेगाबाइट बनता है? एक मेगाबाइट दस मिनट्स, एक एमबी और कितने किलोबाइट बोला है, ठीक है, तो कितने किलोबाइट? एक हज़ार चौबीस, एक हज़ार चौबीस kilobyte, kilobyte equal to क्या हो जाएगा? के बी इक्वल टू एक एम बी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और यहीं पर याद रखिएगा कि जैसे कि एक हज़ार चौबीस, एक हज़ार चौबीस क्या बोला मैं, एम बी बोल दिया, तो एक हज़ार चौबीस एम बी इक्वल टू कितना हो जाएगा आपका? एक जी बी, ठीक है, याद रहेगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आपके एग्जाम में पूछा भी जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी प्रोग्राम की गलतियाँ पकड़ने की क्रिया को क्या कहा जाता है? देखिए किसी भी प्रोग्राम की गलतियाँ पकड़ने की जो क्रिया होती है, ठीक है, उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है आपका डीबग। क्या कहा जाता है? डीबग कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, option number A. Next question देखेंगे दोस्तों, कंप्यूटर में एक निबल कितने बिट सूचित करता है? तो देखिए कंप्यूटर में जो एक निबल होता है ये चार, ऑप्शन नंबर ए, चार बिट सूचित करता है। एक निबल कितने बिट सूचित करता है? तो एक निबल जो होता है वो चार बिट सूचित करता है। अगला सवाल है, कैड शब्द का संबंध कंप्यूटर में किससे है? देखिए कैड जो शब्द है इसका संबंध कंप्यूटर में डिजाइन से है, ऑप्शन नंबर बी किससे संबंधित है? डिजाइन से। नेक्स्ट है, डायल अप इंटरनेट एक्सेस का एक लाभ निम्नलिखित है। आपके ऑप्शन है दोस्तों कि यह ब्रांड, यह ब्रॉडबैंड टेक्नोलॉजी का उपयोग करता है, यह विद्यमान टेलीफोन सेवा का उपयोग करता है, यह सुरक्षा के लिए राउटर का उपयोग करता है, या फिर मॉडेम स्पीड बहुत तेज हो जाती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए, यह ब्रॉडबैंड टेक्नोलॉजी का उपयोग करता है। देखिए डायल अप इंटरनेट एक्सेस जो होता है इसका एक लाभ क्या है कि यह ब्रॉडबैंड टेक्नोलॉजी का उपयोग करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, टेलीफोन ब्रॉडकास्ट किस प्रकार के ट्रांसमिशन का उदाहरण है? तो देखिए टेलीफोन ब्रॉडकास्ट, ठीक है, ये जो होता है आपका half duplex, option number B, half duplex transmission का एक उदाहरण है।
ब्रॉड ब्रॉडबैंड तकनीक का जो उपयोग है निम्नलिखित में से किस प्रकार के इंटरनेट कनेक्शन द्वारा किया जाता है? तो आपके ऑप्शन है दोस्तों leased leased line connection, dial up connection, एक और दो दोनों, या फिर I S D N connection. तो राइट आंसर हो जाएगा इसका डायल अप कनेक्शन, यानी कि option number B. I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.